हैपी कर्वा चौत वेलकम बैक टू आर चैनल मिनी इंडियन हैपी कर्वा चौत है तो आज चांद नहीं निकले वह तेट बारिश हो रहे हैं तो पता नहीं चांद कभी निकलेगा सिरियसली हम लोग इतना वेट करें हम पूजा कर ली सब कर लियो जैसी पूजा हुए और एक लगी और बिजली कड़करी है तो लगता तो नहीं कि चांद दिखेगा लगता है कि फिर से चांद की फोटो देखनी पड़ेगी या तो वीडियो कॉल करके दूसरी जगे का चांद देखना पड़ेगा तो चलिए जो भी होता है हम आपको आगे दिखाएंगे आपके शहर में चांद निकला की नहीं निकला की हमारे जैसा हाल है है तो अभी रात के तीन बजें हैं यह करवा चौत के पहले वाली रात है और आज करवा चौत के जो एक दिन पहले सैटरडे के दिन मुझे हॉस्पिरिल जाना पड़ा कुछ इमर्जेंसी थी तो उसमें बहुत लेट हो गया हम लोग रात को काफी लेट है तो इसलिए मैंने महंदी बाहर से नहीं लगवाई पहले तो सोचा था कि नहीं लगाते हैं लेकिन शगुन की महंदी यह लगानी जरूरी होती है तो फिर अभी प्रेशू सो गई है यह रात के तीन बज़ रहे हैं तो मैंने सोचा जल देखे रिकॉर्ड कर रहे हैं और यहां साइड में प्रेशू दुद्दू पी रहे हैं वह सो रहे हैं लेटी है तो मैं उठे जाएगे महंदी लग जाए है और यह मेंदी यह से हल्की फुलकी सी लगा लिए है शगुन की मेंदी अब लड़ू जी उठ जाएंगे प्रेशू तो उसको उठाना ही होगा तो मेंदी मौसी ने लगा लिए मेंदी मौसी नानी को भी लगाई है बहुत अच्छी नानी को भी लगा रहे हैं जटपट वाली मेंदी लगा लिए है पाद्ची दिख रही है है अधे भी थोड़ी सी नालिकी तो अभी क्या रही हो आप बस तोड़ी सी पीछा की साइड नीय 멱 फर्फ। बद मेंदीर पाफिछ लगा लिए एंगे कर सकते हैं सबीके मै script मेंदी जब थोड़ी बात की हो जाती है दो चार्स दिन बाद तो नेल्स पर अच्छी नहीं लगती है आदे नेल्स वाइट रहते हैं आदे वह रहते हैं इसे मौसी लगाएगी नेल पेंटो यहां पर मौसी ने गैफ छोड़ दिया अब पीछे में लोग सिंपल सा लगाएं इस भी डिस्मिस्ट हो गई है जल्दी जल्दी वाली मेंदी कोन भी खता में अब यहां आपको थोड़ी दे में दिखाएंगे मंवी की मेहंदी तो महीं ममी ने लगाई है हाँ दीदी ने पालर जाके लगवाई है वह बहुत अच्छी सी जा दीदी वाली मम्मी वाली मेंदी लगवाई है और ममी पीछे तो यह देखिए करवा चौत के दिन खाया जा रहा है चिप्स सेंडविच चटनी एंड समोसे जो की अभी पेट में चले गए हैं तो यह बनाया जा रहा है इन दोनों का करवा चौत और साथ में देखी जा रही है है रिपोर्टर सबके हजबन साथ में करवा चौत का वरत रखते हैं और यह खा रहे हैं पनीर सेंडविच चिप्स एंड समोसा ब्रेकफ़स्ट में कुछ कहेंगे इस बारे में थोड़ी चाय और लादो अच्छा लड़ू जी अपने बिस्क पूरी फटीट खात चुकी है और अभी लगी पड़ी है बेटा ओ प्रेशू अब यह प्रेट गी जाए और यह दई बढ़े अब यह सूक आप इनमें दई पढ़ना है और यह बन रही है कड़ी यह देखिए कड़ी की पूरी पकोड़ियां बन गई है और यहां पे बेसन में दई मिलाया जा रहा है चाच मिलाके कड़ी की तैयारी हो रही है खटी खटी मज़ेदार कड़ी बनेगी और साथ में हाई पकोड़ियां गिती सारी है खूप सारी कड़ी और इसमें इसमें दीदी क्या हो रहा है इसमें चावल बने हुए और यह लावू बिटिया को किस किये जा रही है बचे जा रही है और साथ में बनेंगे मुंग डाल के भजिये पूरी कचोड़ी और यह सब सामान बन गया है यह बन गई है गर्मा गरम कड़ी वाओ खाने में कितनी तेश्टी लग रही है यह देखिए आज क्योंकि यह पूजा की बनेगी तो इसमें प्याज लेसन वाला तड़का नहीं मारेंगे और यह बनने जा रहे हैं पूए मीठे वाले पूए और यह पूडी का आटा यह तैयारी हो गई है अभी पूडी और पूए बनेंगे और यह हमारी पगलिया मास्टर बजाते हैं और यह कड़ी बस पूजा गर के हम लोग कड़ी खाएंगे मस्त वाली कड़ी चावल तो दिखाते हूं मॉसी कैसे राइडी हुई है अब होने वाली है पूजा पूजा ओम आपको दिखाते हूं मॉसी कैसे राइडी हुई है तो हम लोग बस पूजा की तैयारी कर रहे हैं और बारीश और यह बाहर तो अभी चांद मुझे लगता है और लेट निकले रहे हैं है यहां पर पूजा की तैयारियां शुरू हो गई है यह मम्मे अभी कता पढ़ने जा रहे हैं और दीदी और यह दीदी है पूजा की तैयारी दीदी ने आल लहंगा पहना हुआ है दिदी जरह स्माइल दे तो इतनी सीरियस क्यों हो तो हम लोग जा रहे हैं अब पूजा करने यह मेंडी मैंने घर पर ही लगा ली थी क्योंकि मैं तो जानी पाई थी तो मैंने उल्टी सीदी जो आपको रात में दिखाई है देखिए मेंदी का कलर कितना अच्छा है पूजा कर रही है और नीज पीछे मैंने लिखाए कलपश्री और लिखाए प्रेशेश प्रेश्य का नाम भी लिखाए और कता शुरू ओगए जा रहे हैं अब कता करने और फिर यहां पर तो चांस जो तेनी चांद दिखने के लिए तो हमने सोचा कि चलो मम्मी को चलंस प देख रहा है यह रही मीना दीदी और वहां साइड में मम्मी जी हैं और वो बीच में चाहन तो यह लोग पूजा कर चुके हैं और साथ में हमें भी दिखा रहे हैं वीडियो कॉल पे तो मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर ली और थोड़ी बहुत पूजा जो हम लोग रखके और अंदर पूड़ी और पिन्नी रखते हैं वह वाली पूजा मैंने अभी कर ली और उसके बाद फिर हमने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बाद फिल्म स्टाइल वाली पूजा भी की और यह देखिए बारिश हो रही है बिल्कुल बिल्कुल वह ज्यादे थंदा होता है दूर दूर तक कहीं चांद का निशान नहीं है नामों निशान चंदा मामा करवा चौथ के दिनी भाग जाते हो बारिश हो रही है वहां पर आपको एक व्यू और व्यू दिखा है कौन सी व्यू चल्ड़ मैं आपको दिखाओ चंदा मामा धोके बाज हर बार धोका देते हो चंदा मामा धोके बाज हर बार धोका देते हो आज फिर नहीं आये जिसके लेट करो ना और पता है kALLY ca Usually us cautely 7 38 बहुत दिखे लिए सेंट धार्ड़ी it लॉक भी लिगर तो हम लोग कह ने किया रहे थे कि देखना कल चंदा मामा किव लिए लुब UX मोमेने बहुत लक्रे लिए dicen है और चंदा आजा हम लोग वेट कर रहे हैं तो एज एक्सपेक्टेद चंदा मामा तो आई नहीं क्योंकि बारिश बिल्कुल नहीं रुकी उल्टा और तेज हो गई तो बस फिर हमने जो स्क्रीम रिकॉर्डिंग की थी वो अन की और उसके बाद फिर हमने चलनी से चांद को देखा और पती माराज को देखा और फिर पूजा कर ली तुम उपर देखो तुम आ नीचे को देख रहे हो जल देखो जल लेड़ो हम ऐसे लिए तो भी मौसी कहने वाले है क्या करने वाले सीके है यह आटा है इसे सी को पे लगा रही है और इंकरी के दीचे पेकरी अंकरी तो बहुत जादा भी डर रहे हैं कि बता हमें क्या होगा है यह वान टू थ्री नीचे पेकरी है मौसी अंकरी तो बिचारी डर रहें पताना है किता सारा यह मत तो रहो खाली मौसी को तो बहुत तो बूर से बेटा हमें कि टागी अब मुझे जलाना चाहिए कुछ दखाई कुछ दो बहुत जारे तो क्या करना है जह जह है जह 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 मिठाई करना है किता ही जल पीलोगी और ज्यादा पीलोगी और अब हम जा रहे हैं जल पीने चले और कैसे पीते हैं नहीं ऐसे बहुत है कि वह कुछ और कि यहां पर बारिश और यह चान नहीं निकला है मैं प्रिंग्डरम्योथ कि और कि यहां पर बारिश होगे चांद नहीं निकला है तो हम लोग वीडियो कॉल के द्वारा इसको चान को देख रहे हैं और पूजा कर रहे हैं यहां पर तो बारिश हुए जारी है अचना में नी अगोगी काने लिए मैंने पैन लिए अब तो चान हटा देना है ना अब टैप की जोरणनी हटा दो मैं पकड़े रहती हूं मैं मैं जाई ड्री वका ये खुत तो दीदी किया जो पूरी होती है उसको कोच में लेकर फिर आर्ती की जाती है हमारे हांतों कर्वे में भर दी जाती है चार पूरी और पाच पिन्या कर्वे में भरके और उसके उपर दीपक लगाके उस तरह से पूजा की जाती है तो वह पूजा तो मैंने वीडियो कॉल के टाइम कर ली थी और उसके बाद फिर हमने जो हम लोग चलनी से देखके वाली पूजा भी हम फिर से की थी गरवा चौत में जो हस्बेंड होते हैं वही पूजा के बाद पानी पिलाते हैं और मिटाई खिलाते हैं तो पूजा के बाद हस्बेंड सबसे पहले पानी पिलाते हैं और फिर को मिटा खिलाते हैं मुधाई का चूरूब बननी त्युम्थ चपा मैं भूछ हो欸 हई और आप जा रही है मम्मी के पूजा करने मामी की पूजा फिर एक और अलग करिके से होती है मम्मी पापा की पूजा नहीं रही होती है न municipally पहले बास चांद की पूजा करती है और उसके बाद फिर जाके पापा को तिलब और लगाके उनके पैर चू लेती है यह मम्मी पूजा कर रही है हम लोग तो चलनी से यानि कि चलनी से चांद देखते हैं फिर हजबन्स को देखते हैं मम्मी ऐसे नहीं करती है पूजा करती है और बाद में जाकर पापा के पैर चू लेते हैं नहीं नहीं देखेंगी चलने से इस वाम्मी तो पूरे मंत्र पढ़ पढ़ के पूजा कर रही है यह साथ सीके फेकी जाती है और हमारे हैं जो पि açमिने के बताये हैंだ और तो बाद चावल की पिनेateurं चीनए लाता की ूक्रासीतों को सर्सदिते हैं ये के जरते हैं अगर आसे नहीं बन पा रहे हैं तो फोड़ा सा हातों जी जाते होना वैजिते हैं और उसको हम लोग पिन्नी कहते हैं तो वैसी पाच पिन्नी हम लोग अर्वे में बरते हैं चार पूरी के साथ और बाहर इंडिया और पाकिस्तान का मैच चल रहा है फूल वॉल्यूम पर टीवी चल रहा है तो यह पूरी आवाजें वहां से आ रहे हैं आज सब को इंट्रेस करवा चोज से ज्यादा उस मैच में है पापा ममे बुला रहे हैं और बारिश और तेज हो गई है कुछ नहीं और पीछे क्रिकेट मैच चल रहा है इंडिया पाकिस्तान का तो वहां से खूब तेज तेज आवाजे आ रही हैं देखते हैं आज इंडिया जीतता है कि पाकिस्तान सदा स्वागन रहो क्या बिजली कड़की है और यह लड्डू राम प्रेशू बेसुट पड़े हुएं सो रहे हैं लावू के साथ और यह चल रहा है यहां पर करवा चौत स्पेशल यह लोग इंडिया पाकिस्तान का मैच देख रहे हैं पूरा इंट्रेस्ट इनको इस मैच में हैं मैच में कौन सा कॉपी राइट भाई मैच हम सबका है तो हैपी करवा चौत आप सभी को सबके लिए करवा चौत सब अच्छे से मनाई और बताइए आपके शहर में निकला की नहीं निकला कि हमारे दिल्ली में तो अभी तक भी बारिश हो रही है की वचींग तो अब प्रेशू की दीदी का बड़े बुआ की लड़की तो हम लोग जा रहे है उसके गर में हाँ बड़े मनाने केक कट करने आप प्रेशू फ्रेशो इस दो गिफ्ट नहीं देगी प्रेशो से नच्चु नच्चु करेगी प्रेशु का पूरा स्वागत हो रहा है ब़ंधी पशाक करें साभुद्धान बढूर्डेय की तैयार ही एंपेलोंस भूलाय जा रहे है और टाइम हुआ है रात के 11.15 हुआ है और हमें 12 बज़े के पहले बर्डे मनाना है जल्दी जल्दी से डेकोरेशन करेगी है तोड़े से बस फुला लो और लगा दो और फिर अब होगा केक कटिंग प्रेश्व क्यों गंदा कर रही हो गर और यह लोग फाइनली दो मेकैनिकल इंजिनियर मिलके सजा रहे हैं और देखिए फाइनल आउटपुट हम लोग आपको दिखाएंगे कि इन्होंने दीवार को कैसे बरबाद की है कर दो की है विल्कूल खाने में लगे हुए है बीपी साब दाना पापर नहीं वह इस से बहुत बढ़ा था मोटू था हूँ अर अब ही बनने जारह प्रमि सिद्धी का कटरारें भाट का ए Anda नहीं तो प्रैश्व काट देगी कर दो महते हुआए अि य थोग करां प्रू कई आप सब लोग एकरनो हो एकल वोड़ा इन एक पड़ा प्रू हकोएगे äll फőलport क करना शर坦ा करना सत पया है कर दों करो ओिए निल्मेर आपके। दू으로 ऐगार बशकु सो फापन के में किलाया यांडवर क्षालוט नहीं हुश्या एपी ब데ड़ेड़े शब्धिक चाखुँझ है जो बिट्टिया जा बाव जूए मैं जाए एहा हैपी बर्डे तु जाए नहीं वह हैपी बर्डे तु यू हैपी बर्डे मस्दी असीती जाए आज सम लोग गाना तो गाओ जाए आज अब नहीं अभी ने अभी ने केक पर खराव लें एपी बर्ड़े सिद्धी रेशू एपी बर्ड़े नावू एपी बर्ड़े एपी बर्ड़े बोल्डी सबसे जहां प्यार करते हैं लावी दोलाई ये तुब प्लावी लोगों ने केक का क्या हाल बनाए है तो हम लोगों ने सिद्धी का बर्ड़े सेलिब्रेट किया खूब मजे में और अब हम लोग घर आगे हैं रात के एक बज़ रहे हम लोग आज का नॉर्मली जहां पर भी जाते हैं वापस आते हैं हमको रात का एक बज़ जाता है और ये देखिये प्रेश्यू बिल्कुल बेसो पड़ी है तक ही हुई आज का दिन बहुत अच्छे से बीता पूरे परिवार के साथ आप भी अपना खयार रखिये एक नए वीडियो के साथ हम फिर प्रस्तुत होंगे तब तक के लिए जै हिन जै भारत बाँ बाँ एंड हैपी करवा चौत बंस अगें बाँ बाँ